नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज राजगीर दौरे पर हैं। दरअसल आपको बता दूं कि राजगीर में मगध सम्राट महाराजा जरासंध का जन्म उत्सव का आयोजन किया गया है। वहीं इस मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पहुंचे, जहां उन्होंने इसका उद्घाटन किया है। वहीं उनके साथ में बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार मौजूद थे। वहीं आपको ये भी बता दूं कि जिन लोगों ने इसका आयोजन किया था उन लोगों के द्वारा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जरासंध की प्रतिमा और गदा भेंट की गई है। बाकी इस खबर में सब कुछ आपको विस्तार से बताती हूं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। बिहार के राजगीर में जरासंध महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इसमें शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज राजगीर में है। सीएम ने इस महोत्सव का उद्घाटन किया है। वहीं मगध सम्राट महाराजा जरासंध के बावन सौ छब्बीसवें जन्म उत्सव पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इस दौरान आयोजकों की ओर से सीएम को सम्राट जरासंध की प्रतिमा और गदा भेंट की गई। राजगीर के महाराजा जरासंध मंदिर के पास महोत्सव का आयोजन है। कार्यक्रम में बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार और कला संस्कृति मंत्री जितेंद्र कुमार राय भी शामिल हुए। इसके अलावा अन्य स्थानीय जनप्रतिनिधि भी इस मौके पर मौजूद रहे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का गृह जिला है नालंदा और नालंदा के राजगीर में यह बड़ा कार्यक्रम है। पर्यटकों को लुभाने के लिए भी लगातार बिहार सरकार की ओर से कोशिश हो रही है, इसलिए इस बार भव्य तरीके से जरासंध की जयंती मनाई जा रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जरासंध महोत्सव के आयोजन को लेकर पहले भी राजगीर का दौरा कर चुके हैं। अपनी देखरेख में ही पूरा आयोजन करवा रहे हैं। कार्यक्रम की सूचना जनसंपर्क विभाग के विभिन्न सोशल साइट्स पर लाइव भी किया जाएगा। वहीं राजा बृहदर्श के पुत्र जरासंध मगध के सम्राट थे। दो माताओं के कोख से उनके शरीर के दो हिस्सों का जन्म हुआ था। बाद में जरा नाम की आसुरी के हाथ लगाने पर दोनों हिस्सा एक हुए थे, इसलिए उनका नाम जरासंध रखा गया। जरासंध ने सत्रह बार मथुरा पर आक्रमण किया और कृष्ण से पराजित हुए। बाद में भीम के हाथों उनका वध हुआ था। जरासंध की दोनों बेटियों से कंस का विवाह हुआ था। वहीं इस मौके पर बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार मौजूद रहे, जिनके साथ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कार्यक्रम का उद्घाटन किया। वहीं आपको बता दूं कि कुछ दिन पहले भी इस मौके को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राजगीर पहुंचे थे। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।